प्रेंड स्वागत एक नए वीडियो आज हम बात करने वाले हैं आईफोन से एंड्रोइट फोन में ओडियो वीडियो फोटो कैसे आप सेंड कर सकते हैं तो आज की वीडियो हम यहीं बात करेंगे और इस चैनल पर पहली बार आएंगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, iphone का वाइफाई ओन कर लेना है और hotspot के साथ connect कर लेना है यह आपको iphone का hotspot on करके आपको android phone में wifi ओन करके आपको connect कर लेना है एकी network से connect करना है बाज़ों है आपको browser को open करना है जहां पर आपको sirge कर लेना है snapdrop.net ठीक है ? सर्ट करने के बाद जो है आपको इसमें भी आपको snapdrop.net सर्ट कर लेना है सर्ट करने के बाद आपको इस ट्राइब का इंटरफेस देखने को देगा तो हमें जो है iPhone से Android phone में photo video audio send करना है तो यहाँ पर देख सकते Android का option आ रहा है iPhone में Android पर करना है click एक फोटू एलबम में library में चली जाना है click करने के बाद जो है आपको इहां से select कर लेना है आपको क्या send करना है आपको video send करना है audio send करना है यहाँ पर album का option आ जाता है और भी option ठीके audio video select करने का आपको जो भी पर आद पर कलीक करेंगे तो आपको थोड़ दिर बीट कर लिया है उसके बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा आपको थोड़ दिर और बेट कर loses उसके बाद जो है आपको Android फोन में इस टाइप का पॉप अप मिलेगा यहाँ पर से पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी वीडियो आइफोन से आपने सेंड के होगा यहाँ पर आ जाएगा यहाँ पर मैं आपको उपन करके दिखा देता हूँ इसी तरह से आप iPhone से Android फोन में फोटो वीडियो ओडियो सेंड करना है आपको बैक जाना है बैक जाने के बाद जो है आपको यहाँ पर आइफोन में Android फोन में आइफोन का आप्सन आ रहे है खिक है आइफोन पर क्लिक करना है क्लिक करेंगे फाइल में जाना है फाइल में जाने के बाद जो है आपको ओडियो वीडियो जो भी आपको सेंड करना है आपको वो सेलेक् यह हैं आपको ऐड मिलेंगा सेव पर क्लिक करेंगे डाउनॉड पर क्लिक करेंगे आपको फोटो जो है आप देख सकते हैं डाउनलोड हो चूका है आप इसी तरह से Android फोन से iPhone में फोटो वीडियो ओडियो सेंड कर सकते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना है और हमारे वीडियो देखने के लिए सेयर सस्क्राइब लाइक बेल एकिन के बटन जबूर दबा दे ताकि आनले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार